एक चोटी लेटकी, जब से वो 6 साल की थी, तब से लेकल 17 साल तक वो एक बुड़े आदमी के साथ रहती है जब ये 17 साल की होगी, तब ये दोनों शादी करने वाले होते है इसके बात क्या होते है, ये जानने के लिए The Bow 2005 की मुवी मैं आपको एस्प्लेन करने माला हूँ अगर आपको इस मुवी में लगा कि स्टोरी खा जा रही है, क्या हो रहा है तो इसके लास्ट में मैं आपको एक पूरा एक्स्प्लेशन दोंगा, कि जो इवेंट्स थे, ये क्यों हो रहे थे ये बहुत ब्यूटिफुल मुवी है, तो डारेकली स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है, और हमें ओल्ड मैन दिखता है उसके पास bow and arrow होते है, इस bow को वो strings बानता है और इससे एक violin के तरह device बना लेता है इसके साथ जो लड़की है, वो हमें दिखती है इसके आखों पर ये काजल लगाते हैं, और इसके बाद ये music बजा रहा है ये दोनों जो होते हैं, एक boat पर रहते हैं, एक fishing boat होते हैं इस boat को ये old man train करता रहते हैं आज भी कुछ लोग को इसने ये rain किया होता है जब ये लोग fishing करने के लिए आते हैं, तो इस लड़की को देखते हैं इसे अपने पास बुलाते हैं, ये दोनों जो हैं, इनकी रिलेशन्शिप इने पता नहीं है, ये इस लटके से बुछते हैं, वो तो तुम्हारे ग्रैंड फादर नहीं है न, तुम रात में एक साथ सोते होंगे, ये उसकी मज़ाग ले रहे होते हैं, तभी ओल्ड मैन अपना बो एन एरो लेता है, और उन पर चलाता है, ये दो लोग जो होते हैं, ये डर जाते हैं, ये दोनों फिशिंग करने लग जाते हैं, इसमेंसे एक आदमी कहता है, कि इन दोनों डिसाइड किया है, कि जब वे 17 साल के होगी, तभी दोनों शादी करने वाले हैं, उसका फ्रेंड उसे कहता है, कि अपने अपने फिशिंग करो, नेक जो बो आएगा, वो तुमारे बोड़ी में ही घुसेगा, ये ओल्ड मैन जो है, ये फॉर्चुन बताता है, अभी अभी हमें जो दो लोग दिखाए गए है, उसमेंसे एक आदमी को उसके फॉर्चुन बता करनी है, वो ओल्ड मैन को कहता है, कि मेरे और मेरे वाइफ के जो संबन्द है, वो ठीक नहीं चल रहे है, क्या तुम मुझे मेरे फॉर्चुन बता अगर समझा सकते हो, इस तरह से ओल्ड मैन फॉर्चुन कैसे बताता है, इसकी मेतर नमें दिखाए गए है, जिस बोट पर ये रह रहे होते है, इस बोट पर एक जुला होता है, ये लड़की जुले वर बैठती है, और इसके बाद ये ओल्ड मैन बोट एन एरो लेता है, इस जुले के पीछे ही बुद्ध की पेंटिंग होती है, जब ये लड़की जुला जुलती है, तो बोईन एरो से ये बुद्ध की मूर्ति पर बोँव मारता है, यह इस लड़की को लग सकते है पर यह लड़की उस वर बहुत जादा ट्रस्ट करती है Old Man का निशाना कभी भी नहीं चुकता जब एक तीन एरो चलाता है तो यह लड़की Old Man के पास आती है यह actual में यह लड़की बता सकती है यह इसके कान में Message देती है यह Old Man विचे इस आदमी ने पूछाता उसको सब कुछ कह देता है यह Message क्या है यह हमें सुना ही नहीं देता पर यह जो आदमी है यह Message सुन कर बहुत दिस्टरब हो जाता है इसके बाद यह Fishing करने वाले दोनों जाते हुए हमें दीखते है अब इन दोनों का क्या Routine है यह हमें पता चलता है यह जो लड़की है यह भी Bow and Arrow की Practice करती है यह जो Old Man है इसके पास एक और Boat है इस पर वो शेहर जाकर आता है जो भी सब Supply जगरा होते है यह सब वो लेकर आता है यह लड़की कभी भी शेहर नहीं गई है जबसे वो शेह साल की थी अब वो सद्रा के होने वाली है तब तक वो पुरी वर्ल्ड से दूर रही है यह Old Man इस लड़की को नहलाता है रात हो जाती है तब अपने Bow and Arrow से वो एक Instrument बना लेता है यह Instrument भोट के उपर जाकर वो बजाते रहता है यह एक तरह का Meditation रिप्रेजेंट करता है Arrow as a Powerful Weapon और Meditation यह दो तरीके से हमें दिखाए जाता है रात में हमें दिखता है कि Old Man इस लड़की के पास आता है Measuring tape इसके पास होती है और उसकी height क्या हो गई है यह वो देखता है फिर वो calendar के पास जाता है calendar में जाकर आज का दिन जो खतम हो चुका है इसको mark कर देता है यहां में दिखता है एक मांद के बाद यह लड़की 17 साल की होने वाली है और calendar पर लिखा होता है कि इस दिन पर यह दोनों शादी करने वाले है नेक्स दिन यह Old Man फिर से supplies लेने के लिए जाता है इसके बाद हमें यह लड़की खाना खाते हुए स्टिंग से इंस्ट्रूमेंट बजाते हुए जूला जूलते हुए और पूरे बूट पर खेलते हुए हमें दिखती है जब यह Old Man वापस आता है तो इसके supplies में इस लड़की के लिए boots भी होते है यह जो boots होते है यह इसे अभी वो देने नहीं वाला होता आज उसने जो shopping की है इसमें clothes है यह इनके शादी के clothes है यह जो सामाने एक कबड में वो लॉक कर देता है इसके बाद हमें फिर से दो आत्मी दिखाए करे है वो fishing करने के लिए आये हुए होते इस लड़की को पास बुलाते है इनके पास एक मचली होते है उसके कबड़ों में उटालते है इसे वो feel करने कोशिश करते है पर ओल्ड मैन बाव लेता है और एक जगा पर मारते है इन दोनों को डरा देता है ये दोनों उस पर चीर जाते है और अपने आप में discuss करते है कि हम चारों यहाँ अकेली है हम दोनों ने अगर decide किया तो ओल्ड मैन को मार सकते है ये दोनों फिर old man के पास आते हैं और उसे unconscious कर देते हैं लेड़की के पीछे लग जाते हैं पर लेड़की वहाँ से भागने लग जाते हैं इस boat में अलग-अलग जगा से भागते हुए boat के terrace पर आ जाती है इसके बाद वो bow and arrow लेती है और इन दोनों पर वो निशाना लगाती है इन दोनों को मार सकती है और इसके बाद ये दोनों डर कर वहाँ से चले जाती है अब next scene में और कुछ लोग fishing करने के लिए आते हुए हमें दिखते हैं ये जो लड़के होती है इसके ही age का एक लड़का वहाता है इस लड़के को देखते ही उसे इसके प्रती attraction हो जाता है इसे देखकर smile करती है इसे देखकर उसे बहुत ही अच्छा लगता है इस लड़के के पास headphones होते हैं, यह इसके पास जाती है और इस headphones को पहन लेती है यह song सुनना उसे बहुत ही अच्छा लगता है इस लड़के को भी questions होते है, यह पुछता है तुमारी age क्या है, तुम स्कूल में कहा पढ़ती हो तुम क्या कभी CEO गई हो, यह ऐसा question उसे पूछता है बाद में इसे यह भी पूछता है, यह जो old man है, क्या तुमारा grandfather है old man को यह लड़की इससे बात करी है, यह अच्छा नहीं लगता, तो इसके पास वो चला जाता है headphones इस लड़की से निकाल लेता है, उसे अंदर लेकर आता है रात में old man इस लड़की को जब नहला रहा होता है, तो यह लड़का उपर से देखता है यह लड़की भी उसे देखकर smile करती है नेक्स दिन इस लड़की के जो father है, यह इस old man के पास आते है वो कहते हैं, यह मेरा business सही से नहीं चल रहा, कि मेरी fortune तुम बता सकते हो इसके बाद जो सब इनका way होता है, जिस तरह से fortune बताते है, यह सब होता है old man भू चलाता है, यह लड़की जुला जुलती है, इस लड़की के पास से ही arrow चले जाते है यह लड़का यह सब देखता है, जब लड़के के father को old man fortune बताता है, तो उसके father बहुत खुश हो जाते है इसके बाद यह लड़का फिर से जाने वाला होता है, जाते जाते अपने जो headphones से इस लड़की को देखकर जला जाता है जब यह headphones old man देखता है, तो इस पर गुसा हो जाता है, यह headphones उसे चीन लेता है, और locker में बन कर देता है इसके बाद हमें फिर से इनका routine दिखाया जाता है, यह जो सब पहले करते थे, यह वो फिर से कर रहे है रात में इनका जो bed होता है, लड़की नीचे सोती है, और इसके ऊपर के bed पर यह old man सोता है लड़की का हाथ पकड़ कर इसे सोना अच्छा लगता है, जब यह old man फिर से city में चला जाता है, तो उसके locker में क्या है, यह यह लड़की देखना चाहती है इसमें इनके शादी का सब सामान होता है, लड़की के जो clothes होते है, यह पहन लेती है, पूरे boat में वो घुमती है, जो headphone उस लड़के ने इसे दिये थे, यह भी वो पहन लेती है यहां में इस headphone के जो wire है, यह audio device से connected नहीं है, यह हमें दिखता है, यानि कि इस लड़की ने इसे headphone दिये है, इसलिए इसे पहनने है, रियल वर्ड का जो connection है, यह इसे चाहिए है old man जब वापस आता है, तो उसके headphone लेने के लिए, वो इस पर चीड गई होती है, यह इसके पास आता है, और smile करता है इससे उसुला करना जाता है, पर यह वहाँ से उठकर चली जाती है, और एक आतमी यहाँ fishing करने के लिए आया होता है, इसके पास आती है, और उसके कंदे पर सखर रखकर सो जाती है Old Man बहुत ही जादा जिलस हो जाता है, यह इसको उठाता है और boat में बन कर देता है, जो आदमी था, वोसे भी यहाँ से भगा देता है इसके बाद के सेन में हमें यह लड़की आकास में plane देखती हुए दिखती है, रियल वर्ल्ड की जो भी सब चीज़े होती है, यह इसे बहुत ही intimidating लगती है इस रात हमें दिखता है कि old man calendar के पास आता है, इस day को mark कर रहा होता है, तभी इसे एक idea आती है Next month अभी भी दूर है, इसको जो passion से यह खतम हो रहा है, अगले कुछ दिन वो mark कर देता है, यानि कि यह दिन गुजर चुके है, ऐसा हो pretend करता है यह लड़की भी यह देख रही हुती है, आज उस आतमी के साथ इंसिडेंट हुआ है, और यह उससे बात भी नहीं करें, उससे लग रहा है कि इससे दूर जा रही है, इसलिए जल से जल इससे अपने पास बूलाना चाहता है नेकसिन में बो एन एरो की प्रैक्टिस करते हुए में दिखती है, और वहाँ ओल्ड मैन भी बेटा हुआ होता है यह ओल्ड मैन पर निशाना लगाती है, यह भी उसके आख में आख डार कर वही बेटा रहता है, यह लड़की फिर अपना माइंड चिंज कर लेती है अब थोड़े दिनों बाद हमें जो लड़का वहाँ आया था, वो फिर से आता हो दिखता है, यह लड़की इससे देखकर बहुत ही खुश होती है जब लड़का फिशिंग कर रहता है, तो अपना एक डमरू हो लेती है, यह लड़की उसके पास जाती है, उसके पास एक डमरू होता है यह डमरू उसके कान पर लगाती है और यह बजाने लग जाती है इस तरह से इस लड़के ने उसके headphones इसे introduce कराये थे इसी तरह से अपना डमरू भी इसको यह introduce कराती है इसका जो world है यह उससे वो दिखाना चाती है रात में लड़की जब सोई होती है तो लड़की के पास हो चली जाती है old man अपना हाथ नीचे रखता है इस लड़की को हाथ पकरना जाता है पर वो यहां नहीं होती है यह लड़का और लड़की एक दूसरे को किस करने वाले होते है तभी old man देख लेता है ये इस लड़की को बोट में दूसरी जगा लेकर जाता है ये लड़का फिर उसे बात ही करने रख जाता है ये लड़का कहता है कि क्या तुम्हें पता है कि वो क्या फिल करती है इस लड़की को तुम बान कर नहीं रख सकते इस लड़की के जो parents है यह भी उसे ढूरना चाहते होंगे मैं इने ढूरन लोंगा और फिर से वापस होंगा इस दिन ये लड़का और इसके फादर इन दोनों के ओल्ड मैन वहाँ से भगा देता है ये लड़का यहाँ से चला गया है तो इस लड़की को बहुत ही बुरा लगता है इसे भी इस लड़की के पीछे जाना होता है जो old man के पास boat होती है इस पर वो जर जाती है इस boat को स्टार्ट करती है और वहाँ से जाने वाली होती है तो भी old man ने देख लेता है इस बोट में जड़ जाता है और इस बोट को रोग लेता है इसके बाद इस old man का जो patience है ये खतम हो जाता है इनके जो beds है ये एक दूसरे की ऊपर है तो इस beds को काट देता है साइड में इन दोनों को लगा देता है ये लड़की बहुत ही दुखी होती है पर तभी इससे देखता है कि जो लड़का है ये वापस आ चुका है ये old man को एक pomlet दिखाता है इसमें लिखा होता है कि ये जो लड़की है ये missing है इसके parents इसे डोन रहे है इस old man को ये बताता है पर ये old man इस pomlet को नीचे फेक देता है लड़की को ये लड़का कहता है तुम्हें real world में जाना पड़ेगा old man अब ये arrow चला नहीं सकता है जब रात में ये दोनों सोय होते है तो old man फिर से इसका हाथ पकड़ना चाता है पर इस बार ये इससे हाथ पकड़ने नहीं देती है इसे control करने की कोशिश करता है पर इसे होई जाबड लगा देती है अब ये old man इस पर नाराज होता है इससे बात नहीं कर रहा होता दूसरे दिन जब ये बोट पर अकेला बेठा होता है तो लड़की उसके पास जाती है ये उसके पास जाकर उसे पता रही होती है कि फ्लीज उस पर नाराज मत हो इसका जो गुस्सा होता है ये निकालना चात इस लड़की पास से ये लड़की का फ्लीज तुसरे ओंड़क जाएगा और मैन भी इसके लिए महांज जाता है ज upर फिर से इस लड़की के पास से आरऊ चलाता है तो लड़का अब यह सहन नहीं कर पाता जिस जूले पर यह लड़की होती है यह जूले को वो काट देता है यानि कि इस लड़की को कोई भी हाम ना हो जो फॉर्चन होती है यह लड़की ओल्ड मैन को बताती है और यही fortune इस लड़की को बता देता है इस लड़की को यह बहुत ही अलग लगती है यह लड़का और लड़की फिर दोनों old man के पास आते है यह कहते हैं कल हम जाने वाले है old man ने उसकी और लड़की के शादी के लिए जो सब सामान लाया होता है यह सब वो फिर बाहर फिक देता है नेक्स दिन यह लड़का और लड़की बोट में बेटका जा रहे होती है तो इस बोट को बानने के लिए जो डोर होती है यह डोर का फंदा बना लेता है old man अपने नेक को यह बान लेता है वो पसुसाइड करना चाहता है यह बोट आगे नहीं जा रहे होती तो लड़की वो समझ में आ जाता है कि हो क्या रहा है यह जो डोर होती है यह वो काट दिती है आगे जाकर इससे रियलाइज होता है यह जो सब हो रहा है यह गलत हो रहा है वो फिर से वापस आती है इस ओल मैन के पास आकर उसे हग कर लिती है ये दोनों एक दुसरे के कंदे पर रोने लग जाते है इन दोनों ने एक दुसरे को रिजेक कर दिया था पर अब फिर से इन दोनों ने एक दुसरे को एक्सेप्ट कर लिया है अब मैं दिखता है कि शादी के जो सब क्लोट्स से गराते हैं ये खटा कर दिये जाते हैं ये अब भी क्लोट्स पहन लेते हैं एक दुसरे को रेडी करते हैं अब ये दोनों शादी करने वाले होते हैं ये लड़की भी मेकप करते हैं सब सामानों लगाते हैं जो सब वीधी होती है एक की जाती है एक दुसरे को स्विट्स किलाती है और इसके बाद इनकी शादी खत्म हो जाती है और मैन के पास जो छोटी बोट होती है इस पर वो बैटकर दोनों हनीमून के लिए आगे चले जाते है जो लड़का होता है या बड़ी बोट पर ही अब में दिखता है कि यह जो old man है, यह सब कपड़े इस लड़की को उतारता है, वो इसके बाद अपना बो निकालता है और यह बजाने लग जाता है, यह लड़की यह music सुनते सू जाती है, अपना यह song खतम करकर यह old man खड़ा हो जाता है, एक arrow लेता है, आकास में छोड़त है और इसके बाद यह पानी में कूच जाता है, यह old man यहाँ suicide कर लेता है, यह जो boat है यह फिर से इस लड़की के पास आ जाती है, यह लड़की जब सोई हुए होती है, तो अपने आपको please करने लग जाती है, जब वो उत्ती है, तो इस लड़की के साथ में, वो world में जाते यह जो old man होता है, यह बाओ को भेपान भी बना लेता है, वो उसे instrument भी, यानि कि एक तरह का meditation और किसी को मानने का साधन, यह जो old man है, इस लड़की को दुनिया में जो सब दूख है, जो सब चीजे है, यह सब experience करने से दूर रखना चाहता है, अलग-अलग लोग जब तो इस लड़की की curiosity यह represent करते है, जो सब चीजे इसके पास है, इसके beyond उसे जाना है, यह यह sins represent करते है, हम देखते हैं कि जो सब लोग आते है, इसके साथ सोना चाते है, इसका शोशन करना चाते है, फिर भी जब लड़का वहाता है, तो यह फिर से उसके साथ इस world में जान जाती है, जिस world में जाना चाती है, यह pain से भरा हुआ है, बहुत सारी गलत चीजे इसे वहाँ देखने के लिए मिलेगी, बहुत bad experience इसके हो सकते है, फिर भी इसे यह experience करना है, जब उसके age का यह लड़का वहाँ आता है, तो इससे वह बहुत जादा connect कर पाती है, real world की जो स जब चीजे होई, उसके बाद उसे पता चल गया था, कि उस लड़की पर इसका कभी भी control नहीं था, लड़की जो है, यह free है, इसकी decision वह ले सकती है, इसे world को देखना है, तो इसे देखना चाहिए, यह इसे एक जगा पर बान कर नहीं रख सकता, इसलिए इस लड़के के सा अपने आपको प्लीज करते हो दिखते है, जिस सीन में आपको प्लीज करते हो दिखाए गई है, यह reason करता है, कि अब वो सब experience कर रही है, जिस जगा पर वो confined थी, अब उस जगा पर नहीं रहने वाली, पूरे world को experience करने वाली है, उसके अंदर की जो सब desire थी, अब वो बाहर आ रही है, इसके बाद लटका और लटकी हेलवर्ण में चले गए थे, और जहाँ वा रह रही थी, यह बोड अब डूप चुकी है, अगर आप कोई वीडियो चलागा, तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा, मैं बहुत सारी मुज लेकर आत रहत हो, तो प बेल इडिवेशन आइकों दाने मत भूलिएगा, हम वेसे मिलेंगे और एक रमुवी के साथ, तब तक के लिए थैंक्यू, और आप अपने आपका खैल रखिया,